गर से बाहर निकलो अपने देश के बंदूओं के साथ वो कौन है कहां से आते हैं कहां जन में कुछ विचार मत करो कितना कमाते हैं हमीर है की गरीब कुछ मत विचार करो समाज में मेरे जैसे प्रतिक्षित है कि उंचे है कि हल्क कुछ विचार मत वो मेरे अपने भाई है उनक साथ मात्रू भूमी के दूल में लोटपोट होते हुए खेल के लो मात्रू भूमी के बक्ति के गाम गाओ पुर्वजो के पराक्रमी कथाओं को सुनकर अपने शरीर में वीरवरत का संचार करवा और भारत बाता की प्रारताना करो प्रोज करना एक गंड़ का वह है शरीर मन बुद्धी देश के कारे के लिए तैयार होती है एक स्थिती पर पहुंशने के बाद उसको वैसा ही रखा तो सदेवर कितने भी मुआकर्शन स्वारत अप्राप्त हो जाए मनुष्य अड़िग होकर अपने देयपत पर चल सकता है यह संग है यह सब को करना है एक गंटे की साधना करना और फिर अपने जीवन में समाज की आवश्च्ता को पूर्ण करने वाला या समाज के अभाव को दूर करने वाला या समाज को भुनाने की कभी नहीं सोचना बहुत सेवा की अब मुझे वोट दो ऐसा नहीं कहना उसके लिए काम नहीं है संग में स्वयम सेवक बहुत कुछ करते हैं समाज के लिए भी करते हैं संग के लिए भी करते हैं उनको थैंक्यू भी नहीं बोलते हैं धन्यवाद भी नहीं बोल कि तूमारे पास कुछ है तो वो चला जाएगा हिम्मत फैसे तुम्हारा भी बला है हमारा भी बला है ये देने का काम है ये करना है ये अपया, शाशा, निराशा, प्राप्ति, लाव, आनी कुछ विचार नहीं करना क्योंकि ये रास्ता है, दूसरा रास्ता नहीं है अपने जैश के स्वतंतरता के लिए काम करने वाले और स्वतंत्रता के बाद अपने जैश को बढ़ाने वाले जितने लोग है उनका साहित्य देखो या उनके भाशन कही है तो पढ़ो सुनो अगर सुनने को मिलते हैं सबने इस एक सत्य को बोला है इस समाज को सद्गुनों में सुशिक्षित करते हुए एक बनाकर देश के लिए जीने वरने का उद्दम करने वाला समाज बनाना तब ही भारत के भाग्य का उद्दै है